Hello friends, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आप जानेंगे साइटिका का दर्द दूर करने वाली बेजोड़ आयुर्वेदिक औषधि vishtinduk वटी के फायदे और इस्तेमाल के बारे में। जी हाँ, vishtinduk वटी एक शास्त्रीय आयुर्वेदिक दवा है जो साइटिका के दर्द को दूर करने में बेहद असरदार है। यह बिल्कुल इंजेक्शन की तरह काम करती है। इसके अलावा यह नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम के लिए बेहतरीन दवा है। कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, पेट का दर्द, दस्त, डायरिया में इसके इस्तेमाल से फ़ायदा होता है। इसे विषतिन्दुक वटी, विषतुंदक वटी, vishmustyadi vati जैसे कई नामों से जाना जाता है। vishtinduk वटी का कंपोजिशन, इसके फ़ायदे और इस्तेमाल की पूरी जानकारी देने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। vishtinduk वटी के घटक या कंपोजिशन की बात करें तो इसका मुख्य घटक shudh kuchla, जिसे कुपिलु भी कहते हैं, होता है। अंग्रेजी में इसे nux vomica कहा जाता है। यूनानी और होम्योपैथी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी निर्माण विधि कुछ इस प्रकार है। shudh kuchla एरंड तेल में भुना हुआ और काली मिर्च दोनों बराबर वजन में लेकर बारीक कपड़ा छन चूर्ण बनाकर इंद्रायण के फल के रस में 12 घंटे तक खरल कर एक एक रत्ती की गोलियां बनाकर सुखाया जाता है। आइए अब जानते हैं vishtinduk वटी का डोज। एक से दो गोली तक दिन में दो से तीन बार तक दूध के साथ लेना चाहिए। आइए अब जानते हैं vishtinduk वटी के फायदे। जैसा कि पहले ही बता चुका हूं कि साइटिका का दर्द दूर करने के लिए यह बेहद असरदार दवा है। साइटिका के दर्द में इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, मसल्स का दर्द, न्यूरोटिक पेन और इन्फेक्शन में भी इसके इस्तेमाल से फ़ायदा होता है। यह नर्व को ताकत देती है, ब्लड और ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ाती है और नर्व को सही ढंग से काम करने में मदद करती है। पेट का दर्द चाहे किसी भी कारण से हो, इसके इस्तेमाल से तुरंत लाभ मिलता है। अपच, पत्थरी, हर्निया, लीवर कंजेशन और पीरियड के दर्द में भी इसके इस्तेमाल से राहत मिलती है। पर ध्यान रहे, पेट के दर्द का सही कारण का निवारण ही सही इलाज होता है। इसके अलावा vishtinduk वटी के इस्तेमाल से सामान्य यौन कमजोरी, डाइजेशन की प्रॉब्लम, लीवर की प्रॉब्लम, जॉन्डिस, हेपेटाइटिस, खून की कमी, स्प्लीन का बढ़ जाना, डायरिया और ड्रॉप्सी जैसे रोगों में भी फायदा होता है।
विषतिन्दुक वटी का इस्तेमाल करते हुए कुछ सावधानी भी रखनी चाहिए होती है, जैसे जिनका हार्ट कमज़ोर हो या हार्ट की कोई प्रॉब्लम हो तो इसका इस्तेमाल नहीं करें। पित्त प्रकृति वाले लोग इसे कम मात्रा में उपयोग करें। इसके साथ गिलोय सत्व, गिलोय का रस या अमृतारिष्ट लेना चाहिए। नॉर्मल आदमी को इसे दूध के साथ लेना चाहिए। अगर प्यास लगे तो शहद मिलाकर लेना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसे लगातार एक से दो हफ्ता तक ही इस्तेमाल करें। फिर भी अगर ज़रूरत हो तो कुछ दिनों का गैप देने के बाद दोबारा यूज़ कर सकते हैं। पतंजलि का divya vishtinduk vati, डाबर, बैद्यनाथ और झंडू जैसी कई सारी आयुर्वेदिक कंपनियों की यह दवा आयुर्वेदिक मेडिकल में मिल जाती है, या फिर आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी विषतिन्दुक वटी के फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए और नई अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज की इस जानकारी को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। कोई सवाल हो या कोई सलाह चाहिए तो कमेंट कीजिए। आपके सवालों का जवाब देकर मुझे खुशी होगी। दूसरे आयुर्वेदिक दवाओं की जानकारी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। हमारे फेसबुक पेज को लाइक करने के लिए विजिट कीजिए Facebook dot com forward slash Lakhaipuri. अगर आप किसी दवा की जानकारी चाहते हैं जो हमारे चैनल पर मौजूद नहीं है तो कमेंट कर मुझे बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द उसकी जानकारी देने की। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय आयुर्वेद।